हे एवरीवन, आप सभी का स्वागत है reshmastastyfood चैनल में। और आज हम बनाने वाले हैं काॅफी mithayi। इससे पहले भी बहुत सारी मिठाई और दिवाली फराल की रेसिपी मैंने अपलोड की है और उनकी लिंक आपको कम्युनिटी और प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। आज जो हम काॅफी mithayi बनाने वाले हैं ये सिर्फ भाई दूज ही नहीं, आप किसी भी फेस्टिवल में घर पर बना सकते हो या फिर किसी के लिए गिफ्ट देना हो तो भी आप इस तरह की Homemade मिठाइयाँ दे सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
तो यहाँ पर मैंने लिया है नॉनस्टिक पैन या फिर आप लोहे की कढ़ाई लीजिएगा। इसमें डालना है आपको आधा लीटर इतना ही दूध, जो पैंतीस रुपये का पैकेट मिलता है मार्केट में, भैंस का दूध डालना है। इसे पूरी मिठाई होने तक लो गैस की फ्लेम पर ही हमें इसे कंटिन्यूसली स्पैचुला से हिलाते रहना है। बाजू में जो भी दूध की मलाई जम जाए उसे हमें बीच में लेकर इसे अच्छे से डिज़ोल्व करना है। इतना दूध होने के बाद आपको इसमें डालनी है कॉफ़ी पाउडर। तो देखिएगा यहाँ पर मैंने आधा टेबलस्पून इतनी कॉफ़ी पाउडर डाली है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद इसमें मैंने वन फोर टी एस पी इतनी इलायची की पाउडर डाली है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब देखिए इसका कलर इस तरह से हो गया है। अब यहाँ पर अगर आपको उसे डार्क कलर में बनाना है तो आप कलर भी डाल सकते हो। तीस ग्राम इतनी पीसे हुई चीनी आपको थोड़ी-थोड़ी करके डालनी है। तीस ग्राम मतलब एक करीब दो टेबलस्पून से थोड़ा सा कम इतना होती है। जब तक पैन मिठाई मावा ना छोड़ जाए तब तक इसे हमें लो गैस के फ्लेम पर भूनते रहना होता है। तो देखिएगा यहाँ पर अब ये पैन छोड़ने लगा है तो हमें क्या करना है, गैस को कर देना है बंद और इसे थोड़ा सा ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद ये चोको चिप्स ना इसमें डालने हैं और ये ऑप्शनल है। हाँ, चोको चिप्स डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे सेट करने के लिए मैंने ग्रीस किए हुए, घी से ग्रीस किए हुए टीन में डाल दिया है। अब आपको इसको इस तरह से शेप देना है। इसके ऊपर से भी आप गार्निश कर सकते हैं सिल्वर फॉइल पेपर जो एडिबल होता है उससे, या फिर इस तरह से चोको चिप से भी कर सकते हो।
अब ना इसे हमें पूरा ठंडा करना है। पूरा ठंडा करने के बाद इसे हमें फ्रिज में रखना है। तो अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं।
ठंडा करने का रीज़न ये होता है कि आप ना ये मिठाई को अच्छे से कट कर सको, बस इसलिए ठंडा करना है। फ्रिज में भी मैंने इसे दो घंटे रखा था। जो चाकू है ना हमारा, इसे मैंने घी से ग्रीस करने के बाद इस तरह से इसे काटना स्टार्ट कर दिया है। इसके छोटे-छोटे पीस कट करके आप मिठाई बॉक्स में पैक करके अपने गेस्ट को दे सकते हो, या फिर त्योहारों में भी आप इसे आने वाले गेस्ट के लिए परोस सकते हो। तो देखिए यहाँ पर ये मेरी मार्केट जैसी, मार्केट में ना मिलने वाली कॉफ़ी mawa mithayi बनके तैयार है। इस रेसिपी को आप आने वाली दिवाली में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। टेस्ट में भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है, जैसे कि कॉफ़ी बाइट जो चॉकलेट होता है ना उसी तरह लगती है। और सबसे अच्छी बात ना कि ये बहुत ही कम पैसों में बनके तैयार होती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नई रेसिपीज़ के साथ।